नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है। जब जब Bihar में Diploma होल्डर के लिए वैकेंसी दी जाती है तब तब b tech वाले उस वैकेंसी में अड़चन डालने आ जाते हैं। आपने बहुत दिन से यह न्यूज़ अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जरूर सुना होगा कि Bihar btech students Bihar JE post में b tech वाले को लेने के लिए आंदोलन कर रहे हैं। आज से दो साल पहले 2018 में Diploma के लिए BHPCL की वैकेंसी आई थी, जिसे b tech वालों ने हाई कोर्ट से केस कर दिया और इस पर पूरा साल भर प्रोसेस चला और अंत में हाई कोर्ट ने यह निर्णय दे दिया कि JE post के लिए ओनली Diploma होल्डर ही एप्लीकेबल है, ना कि b tech. लेकिन उन्होंने BHPCL की वैकेंसी को साल भर रोके रखा और Bihar Polytechnic chatra Sangh के द्वारा आंदोलन के कारण ही यह पोस्ट Diploma होल्डर को मिल सकी। लेकिन दो साल बाद जब फिर से Diploma होल्डर के लिए वैकेंसी आई है तो एक बार फिर b tech वालों ने आंदोलन कर दिया है और मांझी आवास पहुंच गए हैं और jitan ram majhi ने भी आश्वासन दे दिया है कि JE में Diploma के साथ साथ b tech होल्डर भी एप्लीकेबल होंगे। सबसे पहले मैं jitan ram majhi से इतना ही कहूँगा कि आप एक दिन, आप मात्र एक दिन राजनीतिक छुट्टी लेके कृपया करके b tech और Diploma वालों के वैकेंसी लिस्ट को देख ले कि किसको कितना वैकेंसी मिलता है। आपको वहां से आकलन मिल जाएगा कि किसकी स्थिति बेहतर है। कृपया करके हवा हवाई बात ना करें। अगर आपके घर में कोई बच्चा पढ़ रहा होगा तो प्लीज़ उनसे पूछे कि junior engineer किसको कहा जाता है, junior engineer का पोस्ट Diploma वालों के लिए क्यों है, क्योंकि Diploma होल्डर को junior engineer ही कहा जाता है और b tech वाले को सीनियर इंजीनियर। इसीलिए जो भी junior engineer की पोस्ट आती है वो Diploma होल्डर को दी जाती है। अगर b tech वाले को प्रॉब्लम है कि उन्हें जॉब नहीं मिल रही है तो आप अपने जूनियर का पद छीनने से अच्छा है कि आपके जिस भी सेक्टर में नौकरी नहीं आ रही उसके लिए आंदोलन करो, वहां जाके आंदोलन करो। आपने b tech पद के लिए जो वैकेंसी है उसके लिए लड़ाई लड़ो, ना कि जो वैकेंसी दूसरों की है उस पर अपना हक जताओ। और पता नहीं b tech वाले अपनी बुद्धि और विवेक कहाँ छोड़ के आंदोलन कर रहे हैं। उन्होंने पढ़ाई पढ़ी सीनियर वाली, पढ़ाई पढ़ी सीनियर इंजीनियर वाली, बट पोस्ट junior engineer वाली चाहिए, मतलब गुड, पूरा गुड। दोस्तों, जब जब उन्होंने आंदोलन किया तब तब हारे हैं, इस बार भी हारेंगे, क्योंकि जज जो हाई कोर्ट में बैठे हैं वो अपना बुद्धि और विवेक साथ लेके ही बैठते हैं। दोस्तों, क्या कभी Diploma वाले ने कहा कि जो वैकेंसी b tech वाले के लिए दी जाती है उसमें Diploma वाले भी एलिजिबल हो? क्या कभी Diploma वाले ने आंदोलन किया? नहीं, कभी नहीं। उन्होंने कभी कहा कि प्लेसमेंट जो होती है b tech वालों को उसको पच्चीस हज़ार क्यों मिलता है, हम लोग को क्यों नहीं मिलता है? ऐसा कभी भी Diploma वाले नहीं कहा। आप SSC JE का देख लें, उसमें Diploma प्लस b tech दोनों भरते हैं, लेकिन उसमें Diploma वाले का होता है कितना है, दो से चार परसेंट मात्र, सौ में से चार परसेंट को ही हो पाता है।
यही हाल होगा JE का। अगर JE में b tech वाले बैठते हैं, b tech वाले अप्लाई करते हैं, तो Diploma वाले कम ही JE की पोस्ट ले पाएंगे। उसका ये भी रीज़न ये है कि b tech वाले की टेक्निकल नॉलेज Diploma वाले से ज़्यादा होती है, क्योंकि b tech चार साल का होता है और उसमें डीप नॉलेज दी जाती है, जिसके कारण b tech वाले उस पोस्ट को आसानी से ले जाएंगे और धीरे धीरे Diploma होल्डर का JE पद से अस्तित्व खत्म हो जाएगा। दोस्तों, JE का पद b tech वालों के पास ना जाए, इसके लिए हमें करना क्या होगा? सबसे पहले आप जिस भी कॉलेज से हैं, जिस भी शहर से हैं, जिस भी सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, जिस भी ब्रांच के स्टूडेंट हैं, आप अपने Polytechnic chatra Sangh के अध्यक्ष की बात सुनें। वो जैसा कर रहे हैं वैसा करें। अगर वह पटना बुला रहे हैं तो आप पटना जाकर उनका साथ दें। अगर आप सोच रहे हैं कि हमें इससे क्या होगा तो बैठे रह जाओगे, घर लूट जाएगा। हर हाल में JE की पद को Diploma के लिए बनाए रखने की जिम्मेदारी आप सभी की है। आप सब में से बहुत लोगों को तो ये बात अभी तक पता भी नहीं कि आखिर Diploma और b tech में चल क्या रहा है। दोस्तों, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, सभी स्टूडेंट के पास पहुंचाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने पद को बचाने के लिए ज़मीन और आसमान एक कर दो। जय हिंद, जय Polytechnic chatra Sangh.